सावन दो हजार चोबीस सावन में इस बार पांच शोवार बाई जुलाई से शुरू हो रहा स्रावन का महीना बन रहा है अदबुत संयोग सावन दो हजार चोबीस सावन का पवित्र महीना जुलाई से अरंब हो रहा है यह महीना भगवान शिव को बहुती प्रिय होता है मानेता है कि जो भी भक्त पुरी सर्धा भाव से सावन के महीने में भगवान सीव की अराधना करता है उसकी सभी रह की मनोकामना सावन के महीने में भोले संकर जरूर पूरी करते हैं सावन महा में इस बार भगतों को भगवान शिव की अराधना करने का ज़्यादा मोका मिलेगा क्योंकि सावन में इस बार पांच सुमार होंगे पहले सुमार बाई जुलाई को होगा सावन महा उनती दिन का होगा सावन महा की जैसे जैसे तीथी नजितिक आती जा रही है तो शिवालियों में भी तियारियां शुरू होने लगी है वहीं सावन महा में आने वाली महा शिवरात्री को लेकर भी भगत तियारियों में जूटे हुए है सावन का पहला समवार 22 जुलाई को होगा और इसी दिन से सावन मास का आरम हो रहा है साथ ही इस बार सावन मास में यह सुभ शियोंग बन रहा है कि सावन की शुरुवत सोंवार से और समापन भी सोंवार से हो रहा है सावन मास का अरंबाई जुलाई दिन सोंवार से और समापन उन्नी अगस्त दिन सोंवार को होगा इस बार सावन में पांच सोंवार का व्रत किया जाएगा जो बेहदी सुभ माना जाएगा इस बार सावन के पहले सोंवार पर एक या दो दिन नहीं बल्कि पांच अध्वुत योग में भगवान सिव की पूजा की जाएगी सिव पुराण के अनुसार सावन सोंवार का वरत करने से भग्यदय होता है और भगतो पार सिव की कृपा बनी रहती है साथ ही जीवन में सुक्समरिद्धी और उकुषाल वैवाईक जीवन के लिए सावन सोंवार का वरत किया जाता है सावन में भगवान सीव की पूजा अराधना करने से ग्रह नक्षत्रों का सुफल प्रापत होता है और सभी दोस्त दूर होते हैं क्योंकि भगवान सीव सभी ग्रह नक्षत्र और स्रिष्टी के स्वामी है सावन का पवित्र मीना भगवान सीव कोश मर्पित है इस महीने में देवों के देव, महादेव और माधा परवति की विधी विधान से पुजा की जाती है आपको बता दें कि इस महीने में विधी विधान से पुजा करने से वेक्ति की सारी मौनो कामनाई पूरी होती है साथ ही महादेव भी प्रसन होते है हैं वो रुण का अश्रिवाती भी मिलता है आपके साथ है सावन श्रात्री जिशें मेहत्ुष्टर मका रहताँ इस सानसा मार्थ कम रखी सब्सक्रारत . जुर्षान है करे गार्युण सब्सक्राइब सबस्क्राइब बहुत का है वही पंचाम के अनुशार सावन मास के क्रिशन प्रक्स की चतुरदसी तीथी दो अगस्त को दोपार तीन बजगर 27 मिन्ट से शुरू होगी वहीं इसका समापन अगले दिन यानी तीन अगस्त को दोपार तीन बजगर 51 मिन्ट पर होगा शावन शावन के समय पूजा का विशेश महत्व है इसलिए शावन शावन के महिने में भगत कावड लेने भी जाते हैं और शावन के दिन अपने स्थान पर वापस आकर भगवान शिव को जल्शे भिशेख भी करते हैं शावन शिव रातरी के दिन सुबह जल्दी उट कर सनान करें इसके बाद वरत का संकल लें शावन के महिने में वरत रखा गया विशेश फलदाई होता है शनान करने के बाद साफ कपड़े पहने और अपने पूजास थल पर पूजा करें और अपने पूजास थल को अच्छी तरह से सजाएं चोकी प्रलाल कपड़ा बिचा कर सीव प्रिवार की तस्वीर रखें इसके बाद कच्चा दूद दही और गंगा जल मिला कर भगवान सीव को अभिसेख करें महादेव को चंदन माता पारवती को कुमगम का तिलक लगाए सबसे पहले देशी घी का दिपक जलाए अंत में भगवान सीव की चालिशा और सीव की आरती जरूर करें इसके साथ इसीव चालिशा का पाठ भी करें ऐसा करने से आपके सभी मनवांचित इच्छाई जो हैं पूर्ण होगी और आपको लाब भी होगा धन्यवाद